कल से ही नवरात्रि स्टार्ट हो गया है। बहुत लोग नौ दिन का व्रत रहते हैं और बहुत लोग पहला और लास्ट यानी कि चढ़ती और उतरती, हमारे यहाँ उसे चढ़ती उतरती कहते हैं। तो व्रत में बहुत मेहनत करने का मन नहीं करता और कुछ चटपटा भी खाने का मन करता है। तो ऐसे में आज हम बनाएँगे आलू और मूंगफली, बहुत ही अच्छे बनेंगे। Hey everyone, welcome to my cooking lunch blog. मैंने यहाँ पे तीन छोटे साइज़ का टमाटर लिया था, जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, मतलब कि बारीक, बहुत फाइन भी नहीं किया है। साथ ही मैंने यहाँ पे छः से सात मिर्च ली है। व्रत में थोड़ा तीखा चटपटा अच्छा लगता है, इसलिए मैं थोड़ा मिर्च ज़्यादा ले रही हूँ। आप मिर्च अपने हिसाब से ले सकते हैं। थोड़ा सा मैंने अदरक ग्रेट कर लिया है, लगभग एक इंच के करीब। आप चाहें तो इसे कट भी कर सकते हैं। आलू और मूंगफली में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, उसके लिए मैं इसमें थोड़ा सा मसाला बनाऊंगी। इसके लिए मतलब कि इसके लिए एक मसाला बनाऊंगी, इससे आलू और मूंगफली बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैंने एक चम्मच के करीब जीरा लिया है, थोड़ा सा मैंने काली मिर्च ली है दस से बारह, और एक से दो लौंग, और इसे मैंने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया है। इससे बहुत ही अच्छा सोंधा फ्लेवर आता है, सोना सोना लगता है। और इसे मैंने रफली क्रश कर लिया है, यानी कि कूट लिया है। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे कोशिश कीजिएगा फ्रेश मसाले का इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। मैंने यहाँ पे दो चम्मच घी लिया है, मतलब कि दो बड़ा चम्मच लिया है। व्रत के लिए बना रहे हैं। आप वैसे इसे नॉर्मली इस तरह से भी बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। मैं तो अक्सर ही बनाती हूँ। तो आज मैं बॉयल्ड आलू करके बनाने वाली हूँ। बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत फटाफट से बन जाता है, मेहनत भी बहुत कम लगता है। पहले मैं इसमें मूंगफली को फ्राई कर लूँगी। मूंगफली को फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दो से तीन मिनट में मूंगफली अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। जब ये चटकने लगे तो फ्राई हो गए मान लीजिए, मतलब कि फ्राई हो गए हैं, तो बस इसे हम निकाल लेंगे। और उसी घी में मैं यहाँ पे मिर्च अदरक डाल दे रही हूँ और साथ ही टमाटर को भी डाल दूँगी। अब इसमें हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो व्रत वाला नमक डालेंगे, यानी कि सेंधा नमक। आप जो भी व्रत में खाते हो ले सकते हैं, और जो नहीं खाते हो इसे स्किप कर दे। साथ ही हमने जो मसाले को कूट के तैयार किया था वो डाल दिया है। थोड़ी सी हमने हल्दी डाली थी, बोलना भूल गई थी मैं। और इसे हम कवर करके दो मिनट के लिए भूनने देंगे, जिससे कि टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। मैंने यहाँ पे लगभग आठ से दस आलू लिए हैं, जिसे मैंने उबाल लिया था पहले ही। आलू यहाँ पे ठंडे अच्छे से हो गए हैं, तो मैं यहाँ पे आलू को छील ले रही हूँ। बीच बीच में मैं उधर टमाटर भी चेक कर रही हूँ, जिससे कि टमाटर जले ना। बहुत लोग व्रत में टमाटर का इस्तेमाल नहीं करते, तो आप टमाटर हटा सकते हैं, आप इसकी जगह नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी नहीं डालिएगा, लास्ट में डालेंगे।
आलू को मैं यहाँ पे बहुत बड़े टुकड़ों में नहीं कट कर रही हूँ, कुछ बड़े रखी हूँ, कुछ छोटे, मतलब कि रफली मैंने कट किया है। और इधर हमारा मसाला भी अच्छे से भुन गया है। टमाटर मतलब कि अच्छे से मैसी टाइप का हो गया है। तो बस हम इसमें आलू को डाल देंगे और जो हमने फ्राई किया था मूंगफली उसे भी डाल देंगे। इन सबको डाल के हमें इसे दो से तीन मिनट के लिए भुनना है, ज़्यादा नहीं भुनना है क्योंकि आलू तो हमारा यहाँ पे पका हुआ है। तो कवर कर देंगे बस दो मिनट के लिए। ये देखिए हमारी आलू मूंगफली बनकर तैयार है। बहुत ही अच्छी लग रही थी और देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत फटाफट से हो जाता है। लास्ट में मैं इसमें आधा नींबू का रस डाल दे रही हूँ। अगर आप टमाटर नहीं खाते तो इसी टाइम नींबू को डालिएगा, तो आप यहाँ पे एक नींबू डालिएगा। मैंने टमाटर डाला था इसलिए मैंने आधा नींबू ही डाला है। और नींबू गैस बंद करने के बाद ही डालना है, नहीं तो कड़वापन टेस्ट आ जाएगा। तो एकदम फटाफट से बन जाता है ये आलू मूंगफली। वो खाने में भी बहुत चटपटा लगता है। अगर आप ऐसे ही बना रहे हैं तो आप इसमें चाट मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आज की हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट कीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।